आज की वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है। आज की इस वीडियो में मैं आपको एक खास चीज़ के बारे में बताऊंगी जिसका उपयोग अगर आप अपने नन्हे से बच्चे जिसने सॉलिड स्टार्ट कर दिया है उसको अगर आप स्टार्ट करते हैं तब से लेके जितने भी साल का आपका बच्चा है आप उसको रेगुलर बेसिस पे वो खास चीज़ देते हैं तो उसके कई सारे हेल्थ बेनिफिट हैं। इतने ज़्यादा हेल्थ बेनिफिट ना आपको एप्पल में मिलेगा, ना आपको संतरे में मिलेगा, ना आपको नींबू में, ना मौसमी में, किसी भी चीज़ में इतनी ज़्यादा हेल्थ बेनिफिट आपको नहीं मिलेगी जितना वो खास चीज़ के बारे में आज इस वीडियो में डिस्कशन किया है। वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, प्लीज़ शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Harshita Verma है और आपका मेरे channel twins my world baby care पे बहुत बहुत स्वागत है। जब बेबी केयर की बात की जाती है तो बेबी का बहुत अच्छी तरह से केयर करना, उसको सही न्यूट्रिशन देना माँ बाप की एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी होती है। तो सही न्यूट्रिशन में आपको पता है कि बच्चे अच्छी तरह से खाना नहीं खाते हैं, भोजन अच्छी तरह से नहीं करते हैं, तो वो खास चीज़ को अगर आप उसके एज के हिसाब से अगर आप उसको खिलाते जाइएगा तो ज़रूरी न्यूट्रिएंट बच्चे के शरीर में ज़रूर जाएगी। और अगर इसके न्यूट्रिएंट के बेनिफिट की बात की जाए तो इसके अंदर जो विटामिन सी होता है वो किसी मौसमी से, किसी एप्पल से कई ज़्यादा गुना होता है, जिसके हेल्थ बेनिफिट कई ज़्यादा होते हैं, जिससे कि बच्चे की इम्यूनिटी भी बढ़ी होती है। बच्चे जब इम्यून सिस्टम उनकी बढ़िया होती है तो उनको फीवर वगैरह भी जल्दी से नहीं पकड़ता, उनको सर्दी खांसी जल्दी से नहीं आती है। दूसरी चीज़ क्या होती है कि अगर आपके बच्चे को बहुत ज़्यादा कॉन्स्टिपेशन है उसमें भी ये काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। अगर आपके बच्चे को पेट खराब होने की समस्या है, कई बार अतिसार हो जाता है, कई बार बच्चे को हार्ड स्टूल आ जाता है, उस टाइम पे भी ये चीज़ें काफ़ी ज़्यादा वर्क करेंगी। तो विदाउट एनी टाइम डिले उस चीज़ का नाम मैं बताना चाहती हूँ, वो चीज़ है हेल्थ बेनिफिट जो आपके बच्चे को कर सकती है, वो है पपीता। अगर आप पका हुआ पपीता अपने नन्हे से बच्चे जिसने सॉलिड स्टार्ट किया है, जैसे छः से सात महीने के बाद से आप बच्चे को पपीता कभी भी खिला सकते हैं और पूरे उम्र आप बच्चे को पपीता खिलाइए, उससे कहीं पर भी कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। अगर साइड इफ़ेक्ट की बात की जाए तो साइड इफ़ेक्ट बिल्कुल कम नाम मात्र होता है, जो कि बिल्कुल हल्की फुल्की जिन बच्चों को एलर्जी होती है उनको ही होती है। बाकी 99% जो बच्चे होते हैं उनको किसी तरह की एलर्जी इस फ्रूट आइटम से बिल्कुल नहीं हो सकती है। अब आपके मन में एक सवाल होगा कि नन्हे से बच्चे को हम कैसे खिला सकते हैं, तो जब आपका बच्चा छः सात महीना आठ महीना का हो जाता है उस टाइम पे आप पपीते की प्यूरी बना करके बच्चे को इंट्रोड्यूस करें और कोशिश करें कि तीन दिन तक लगातार आपको सेम वही चीज़ें वही टाइम पे ज़रूर खिलानी चाहिए। अगर आप सारी चीज़ें एक साथ करके बहुत सारी चीज़ें दे दीजिएगा तो आपको समझ में नहीं आएगा कि क्या बच्चा उसे एलर्जिक है या फिर एलर्जिक नहीं है। अगर आपको किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पे ऐसा लगता है कि बच्चा उसे एलर्जी हो रहा है, उसको दिक्कतें हो रही है, तो उस टाइम पे आप बच्चे के लिए स्किप कर सकते हैं। बच्चे को जब पपीते की प्यूरी खिलाते हैं तो वो आपके बच्चे के स्टूल को भी क्लियर करती है। अगर बच्चे को कॉन्स्टिपेशन हो रही है उस टाइम पे भी ये काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होती है। और छोटे-छोटे पीसेस करके आप बच्चे को पपीता ज़रूर खिलाइए। कच्चे पपीते बच्चे नहीं खा सकते हैं, लेकिन कोशिश करें कि अच्छा बढ़िया पका हुआ पपीता अगर आप डेली अपने बच्चों को देते हैं, एक जो नॉर्मल एक सर्विंग होनी चाहिए बच्चे के हिसाब से, बच्चे के एज के हिसाब से आपको उसको ज़रूर इंट्रोड्यूस करना चाहिए। लेकिन कई बार बहुत सारे पेरेंट्स ऐसा बोलते हैं कि उसके अंदर जो कड़वापन होता है उसके कारण बच्चे पपीता नहीं खा पाते हैं। तो उसके लिए एक बेहतर चीज़ मैं आपको बताने वाली हूँ कि अच्छा पका हुआ पपीता आपको लेना है और पपीते को अच्छी तरह से छील लें और छीलने के बाद, अच्छी तरह से छीलने के बाद आपको धोना है। धोने के बाद आप उसको कपड़े से अच्छी तरह से, सूखे कपड़े से पोंछ लीजिए। जो उसका दूध होता है, जो वाइट वाइट पदार्थ होता है, उसकी वजह से बच्चे को पपीते कड़वे लगते हैं, जिससे कि बच्चे नहीं खा पाते हैं। तो अच्छी तरह से उसके दूध को आप साफ़ कर लीजिएगा और अंदरूनी जो पार्ट होता है उसको भी आपको कट करके निकाल देना है। तो आप देखिएगा जो मीठा मीठा जो पल्प बचता है वो बच्चे काफ़ी चाव से खाते हैं और इसके अंदर जो हेल्थ बेनिफिट होता है बच्चों की ब्रेन डेवलपमेंट के लिए, बच्चे की बोन हेल्थ के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर जिन बच्चों की हाइट नहीं अच्छी बढ़ रही है उनके लिए भी काफ़ी रामबाण उपाय है। तीसरी चीज़ क्या होती है कि जिन बच्चों को काफ़ी ज़्यादा, जिनके प्लेटलेट्स कम होते हैं, जिनको डेंगू फीवर या काफ़ी जल्दी जल्दी जिनको फीवर हो जाता है, उन बच्चों के लिए भी पपीता एक रामबाण उपाय है। तो पपीता आप ज़रूर खिलाइए, पेट के लिए भी अच्छा है, आई साइट के लिए भी अच्छा है और इम्यूनिटी की तो बात मैंने ऑलरेडी बता दी कि इम्यूनिटी भी काफ़ी अच्छी स्ट्रॉन्ग हो जाती है। तो आप इसको पपीते का इस्तेमाल आप ज़रूर करिए। होपफुली आपको इस वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर शेयर और सब्सक्राइब करें और मुझे इंस्टाग्राम पे और फेसबुक का जो मेरा पेज है उसको लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching Twins My World Baby Care.